हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आप सबका आपके यूट्यूब चैनल पर स्वागत है, वेलकम है। इस समय चल रही है बहुत ठंड, बहुत ठंडा मौसम चल रहा है और कानपुर में भी काफ़ी ठंड है, सभी जगह ठंड है, ठंड का मौसम ही है। और ठंड के मौसम में हो जाती है खान पान में, मतलब ऑयली चीज़ें ज़्यादा खाने लगते हैं और पराठे हैं, पूड़ियाँ हैं, पकौड़े हैं, इस तरह से चीज़ें ज़्यादा लोग खाने लगते हैं। इससे क्या होता है, मोटापा बढ़ने लगता है। अगर जाड़े के कारण नहीं भी बढ़ता है, फिर भी अगर आपका मोटापा ज़्यादा बढ़ा हुआ है, यानी कि ओबेसिटी की प्रॉब्लम है, फैट बढ़ रहा है, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा चमत्कारी चूरन लाई हूँ, या आप चूरन कह सकते हो या आप एक पाउडर कह सकते हो, वो लाई हूँ, जिसको अगर आप डेली मॉर्निंग और इवनिंग में लेते हो, यानी कि रात में सोते समय लेते हो, तो आपका वेट लॉस काफ़ी जल्दी होगा। और ये आपको आपकी किचन के ही सामान में मिल जाएगा और इसको किस तरह से बनाना है वो भी बताऊंगी। और हाँ, एक ये भी बात बता दूं कि इसको हर एज के लोग ले सकते हैं, इसमें ऐसा कोई साइड इफेक्ट की चीज़ें नहीं है, मतलब कोई ऐसा केमिकल तो है नहीं, तो इसमें कोई ऐसा साइड इफेक्ट की चीज़ें नहीं है। इसको हर एज के लोग ले सकते हैं, बच्चे बड़े सब ले सकते हैं। अगर आपके घर में बच्चे भी हैं और उनको फैट की प्रॉब्लम है, वेट बढ़ा हुआ है, तो उनको भी आप ये दे सकते हो। अगर आपका वेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है और आपको तेज़ी में कम करना है, तेज़ी में कहें तो जल्दी कम करना है, तो आपको इस पाउडर को लेने के साथ साथ कुछ प्रिकॉशंस और भी लेने पड़ेंगे। जैसे आपको तली भुनी चीज़ें कम खानी होंगी और साथ ही जैसे अभी जाड़े का मौसम है तो आप गुनगुना पानी जब भी लेते हो ना तो थोड़ा सा ल्यूक वार्म वाटर, हल्का गुनगुना पानी ही पियो, उससे भी फैट बहुत जल्दी कम होता है। तो अगर आप कुछ चीज़ों को फॉलो करते हो तो आपका वेट लॉस बहुत जल्दी होता है। तो इसको मैं भी लेती हूँ <laughs> और मैंने अपने में भी काफ़ी फ़र्क देखा है, क्योंकि अभी लॉकडाउन में जब बिल्कुल ही लॉकडाउन था तो उस टाइम पीरियड में वेट काफ़ी गेन हो गया था और इसको मैं ले रही हूँ तो इससे मेरे वेट पे काफ़ी असर दिखा है। बाकी आप खुद बताइएगा। <laughs> तो ये कैसे बनाना है, इसको कैसे यूज़ करना है, तो अब मैं आपको बताती हूँ। पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसको एक लाइक जरूर दीजिएगा। साथ ही आप मुझको इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टा की आईडी मेरी ये है। वीडियो अच्छा लगे मेक श्योर लाइक करे बिना बिल्कुल बिना जाइएगा। और हाँ, जब आप ये चूरन या आप ये पाउडर यूज़ करते हो और इसका रिजल्ट आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। 10-15 दिनों में ही आपको इसका रिजल्ट दिखेगा। इसको यूज़ करना है भाई, ये नहीं कि आपने 5 दिन किया। आपको जो मैं क्वांटिटी बताऊंगी ये क्वांटिटी आपकी महीने भर की होगी। आप इसको महीने भर यूज़ करिए और साथ ही आप कुछ चीज़ों का पालन भी करिए, जैसे आप कुछ थोड़ी हल्की फुल्की एक्सरसाइज करिए, तला भुना कम खाइए, जो डाइट है, रात का जो खाना होता है ना, डिनर होता है, उसको आप थोड़ा जल्दी लेने की कोशिश करिए, यानी कि आपको 7-8 बजे के बाद कुछ भी नहीं खाना चाहिए। तो अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हो तो आपका वेट काफ़ी, आपको इसके रिजल्ट अच्छे दिखेंगे। मतलब ये जो मैं आपको पाउडर बता रही हूँ इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, कम से कम इसको आप महीने भर तीस दिन तो यूज़ करिए, फिर उसके बाद इसके रिज़ल्ट आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मुझे इंस्टा पर भी इसके जो रिज़ल्ट हैं शेयर कर सकते हैं स्टोरी के रूप में। मैं अपने चैनल पर ऑनलाइन कोर्स भी करा रही हूँ, तो उससे भी संबंधित अगर आपके कुछ क्वेश्चन है या आप कुछ शेयर करना चाहते हो, आप मुझको इंस्टा पर शेयर कर सकते हो। तो चलिए अब बताती हूँ इस चूरन को मैंने कैसे बनाया है और इसमें क्या-क्या चीज़ें ऐसी डाली हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी है और वेट लॉस भी बहुत जल्दी करती हैं।
तो वेट लॉस पाउडर आपको इस तरह से दिखेगा और ये आपका जो वेट कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। किसी किसी का जो वेट होता है, fat होता है, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होता है, यानी कि काफ़ी एक्सरसाइज करने से भी नहीं कम होता है। तो आप इसको अगर लेते हो तो इससे आपका fat बहुत जल्दी कम होने लगता है, यानी ज़िद्दी fat भी कम होने लगता है। पेट के पास की जो चर्बी होती है, कमर की चर्बी होती है, हिप्स की चर्बी होती है, बहुत जल्दी पिघलने लगती है। इसको आप जो है बच्चों को भी दे सकते हो, अगर आपके मतलब पंद्रह साल से ऊपर के बच्चे हैं उनको भी दे सकते हो। तो इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए फ्लैक्सीड, अलसी। अलसी fat कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, आपके मेटाबॉलिज्म सिस्टम को कंट्रोल करती है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है। अलसी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो इसमें हम लेंगे एक कटोरी अलसी। अच्छा, जितनी भी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं सबकी क्वांटिटी एक ही रखेंगे। जैसे आप 50 ग्राम ले रहे हो, 100 ग्राम ले रहे हो, तो सारी चीज़ें उतनी ही क्वांटिटी में लेनी है। उसके बाद हमको लेना है जीरा। जीरा fat कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, थक्के जो जम जाते हैं उनको कंट्रोल करता है। तो जितने भी मैं मसाले ले रही हूँ इनको भून लेना है, आपको कच्चा नहीं पीसना है, इनको हल्का सा भून लेना है, धीमी आंच में ही आपको भूनना है। इसके बाद हम लेंगे धनिया। धनिया, ये सूखा धनिया है। सूखा धनिया पाचन क्रिया को आपकी बढ़ाता है, जो खाना खाने के बाद डकारें आती हैं उनको सही करता है, fat कम करता है। तो ये हम लेंगे धनिया। धनिया आप ऐसे भी खा सकते हो, लेकिन आपको इसमें डालना है एक कटोरी धनिया भी मैंने लिया है। मैं सब एक जो है पंद्रह बीस दिन के लिए अपना बना रही हूँ, उसी हिसाब से मैंने सारी क्वांटिटी ली है। तो इनको भी हम भून लेंगे। इसके बाद जो चौथी चीज़ मैंने डाली है वो है डाली है सौंफ। ये सौंफ हमने मोटी वाली ली है, मसाले वाली जो सौंफ होती है मोटी सौंफ वो ली है। सौंफ आपके जो है पाचन क्रिया को बढ़ाती है, सौंफ आपके जो है खून को जो है साफ़ करती है। सौंफ के भी कई फ़ायदे होते हैं, सौंफ तो आपके कलर को भी साफ़ करती है। तो जितनी भी चीज़ें हैं अगर आप इनको लेते हो तो आपका fat तो कम होगा ही, साथ क्या साथ ही साथ आपकी स्किन और आपके बाल भी बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो सौंफ भी हम इसमें डाल देंगे मोटी वाली, और इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो ये जितनी चीज़ें मैं भून रही हूँ धीमी आंच में ही आपको भूननी है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं होने देना है, हल्का हल्का ही आपको भूनना है, जैसे ये करारी सी हो जाए, पिसने में आसानी रहे।
अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे सौंठ। सौंठ ये आपकी जो दर्द वगैरह रहते हैं, जोड़ों में दर्द रहते हैं, उसमें भी सहायता करती है और साथ में फ़ैट कम करने भी में भी सहायता करती है। उसके बाद हम लेंगे दालचीनी। दालचीनी आपकी जो झुर्रियाँ सी पड़ जाती हैं उनके लिए दालचीनी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। दालचीनी आपके फ़ैट को कम करती है, दालचीनी शुगर को कंट्रोल करती है। इसके बाद लास्ट में हम लेंगे तेज़पत्ता। तेज़पत्ता फ़ैट कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसकी पाँच से छः पत्ते ही हम लेंगे। दालचीनी की भी दो तीन से चार ही हमने डंडी ली थी और ऐसे ही हमने सोंठ भी थोड़ी सी ली थी। बाकी सारी चीज़ें हमने एक एक कटोरी ली थी, मतलब एक एक क्वांटिटी के हिसाब से ली थी। तेज़पत्ता, दालचीनी और जो है सौंठ हमने थोड़ी थोड़ी सी ली। तेज़पत्ता के हमने पाँच छः इसमें डाल दिए हैं और ऐसे दालचीनी के भी डाले थे। तेज़पत्ता जो बेली फैट होता है, जो पेट के चारों तरफ जो चर्बी होती है उसको बहुत जल्दी कंट्रोल करता है फ़ैट कम करने में। तो इन सबको हमने अच्छे से भून लिया है। भून करके थोड़ा सा हम इसको ठंडा करने के लिए रखेंगे और उसके बाद ही हम इसको पीस लेंगे। आप चाहो तो धूप में भी रख सकते हो, लेकिन धूप में रखने से हल्की सी मुझको लगता है कि स्मेल से आती है, लेकिन आप अगर आँच में भून लेते हो तो ये आपका काफ़ी टाइम तक चल भी जाता है। तो इसको मैंने भून लिया है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो आप देखोगे कि आपका जो जिस तरह से मैं बताऊंगी उस तरह से अगर आप करते हो तो आपका फ़ैट काफ़ी जल्दी कम होगा। इसके साथ ही आपको करनी है कुछ एक्सरसाइज भी। ये नहीं कि आपने यही कर लिया, आपको थोड़ा सा अपनी डाइट में कंट्रोल करना होगा। जैसे आप ऑयली चीज़ों को अवॉइड करें और तला भुना कम खाएं, बाहर की फैटी चीज़ें, मैदे से बनी चीज़ें ना खाएं। तो अगर आप इन कुछ बातों का ध्यान रखोगे तो आपका फ़ैट बहुत जल्दी कम हो जाएगा। ये अच्छे से भुन गया है। अब हम इसको ठंडा होने के बाद हमने इसको पीस लिया था और ये इस तरह से हो गया। इसको आपको ना एयर टाइट कंटेनर में ही रखना है। अब इसको लेना कैसे है, इसको आपको एक से दो चम्मच, अगर आपका फ़ैट काफ़ी ज़्यादा है तो आप दो चम्मच ले सकते हो, जो मैं आपको चम्मच दिखा रही हूँ इसके हिसाब से। अगर आपका चम्मच बड़ा है तो डेढ़ चम्मच भी ले सकते हो। एक चम्मच से डेढ़ दो चम्मच आपको सुबह गुनगुने पानी से लेना है, खाली पेट ही आपको लेना है और आपको रात में सोते समय भी आपको इसको लेना है। तब आप देखोगे आपका फ़ैट काफ़ी जल्दी कम होने लगा है। और रात में आप जो आपकी डाइट है सात से आठ बजे के बीच में ही आपको जो भी खाना है हल्का फुल्का वो खा लेना है, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं खाना है। अगर आपको ये फ़ायदा करता है तो इसके रिज़ल्ट प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा, क्योंकि ये चूरन मैं भी ले रही हूँ और मुझको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखा है। ये पाउडर आपके डाइजेशन को सही रखता है और आपकी जो अपच की प्रॉब्लम होती है उसको भी सही रखता है, फ़ैट भी कम करता है। इससे है ना आपके बाल अच्छे हो जाते हैं, स्किन भी अच्छी हो जाती है। तो इसके रिज़ल्ट अमेजिंग है, आप इसको ले सकते हो। अगर आपके घर में बड़े बच्चे जो भी हैं, फ़ैट की प्रॉब्लम है, ओबिसिटी की प्रॉब्लम है तो आप उनको ज़रूर दीजिए और ये आपका पंद्रह बीस दिन तक आराम से चल जाएगा। उसके बाद आप फिर से इसको बना लो और इसका यूज़ करो। तो ये fat लॉस चूरन, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इसको आगे शेयर करिएगा। अगर किन्हीं को भी ये प्रॉब्लम है तो उनके साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर करिएगा, जिससे इसका जो है वो भी फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा।